आज बैसा की है बैसा की यानि मेलों का तेवार, खेलों का तेवार, फसल के कटने का तेवार आज देश के अलग-अलग हिस्टू में ये तवार अलग-अलग तरीके से मनाया जाता है लेकिन ये तवहार किसान भी मना रहे हैं और इस तवहार पर वो ही कह रहे हैं कि हम अपने तवहार भी मनाएंगे और अपने लड़ने की जो स्पीरिट है इसको भी जिंदा रखेंगे इसी स्पीरिट के तहट जो है उन्होंने आज यहां पर दलाल खाप मेदान जो तीकरी में है वहां पर उन्होंने खेलों का आयोजन किया है आखिर क्यों यह आयोजन पूरा किया गया है आये जानते हैं कुछ के सानों से आज वैशाखी मेले के अंदर हम यहां टीकरी बॉर्डर पे हैं और यह जो मेला सेलिब्रेट किया जा रहा है इस मौके के ऊपर अने तरह के खेल और कल्ट्रल प्रोग्राम और कुष्टिया यह सब और गिनाइज की जा रही है और आम तोर पे किसानी जो है जब उनकी फसलें बिल्कुल पकी हुई होती है बहुत खुशी और उल्लास के मूड में होते हैं उस समय पे वहिशाखी अपने यहां पर अपना बनाते थे अपने घरों में अपने सगे समवंदियों के साथ लेकिन ये जो किसान आंदोलन है इसने वो जो परिवार जो है एक बड़े परिवार का स्वरूप जो है वो क्रियेट किया है किसानों के लिए और ये टिक्री बॉर्डर पे आज जो वहिशाखी मेला ओर्गेनाईज किया गया है यह इसका परमान है कि किसानों ने अपने आंदोलन के अंदर एक बड़े मन, बड़े दिमाग के साथ, जो उनके संगर्शों के साथी है, उनके साथ एक नया परिवार, एक नई कम्यूनिटी जो है, वो प्रियेट करी है, वो सेलिब्रेट करी है, अपने कट्थे होने को, अप आपने कोई भी आंदोलन ऐसा नहीं देखा होगा इतनी भीड के साथ लगातार मेंटेन रहा हूँ आंदोलन 20-20 साल से चल रहे हैं लेकिन लोग 10-20 बैठे हैं लेकिन आप खुद अपने मन से बताइए क्या ऐसा आंदोलन आपने अब तक कोई देखा है इतना लंबा जो हर ब कोई के साथ अब तक चल रहा हूँ अगर फसल की बात आए फसल तो हमारी सांभी जाएगी कोई बात नहीं अगर हमारी जमीन ही नहीं रहोगी तेह हम कनक को क्या करेंगे खरीदने वाला ही नहीं रहोगा जो पैदावर गां अधा ऑनवाला पविखा बच्चयांदी पड़ ये साड़ा जी कर ये सिना देए पानी की बतल भी सुरुवेगी और मारा ग्याओं का दाम 19 रूपे 25 पैसे शरम की बात इस देश के लिए लड़ा दे मुहाई पे लली रोज चड़े दिये लहू जाद का मेदा सड़े जिन्दगी देरा विच भका दिया मंजड़ा नू तेरा सिंग हसते बरे